नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का स्टॉक मार्केट का नॉलेज में। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी कंपनी के बारे में जो लगभग सर गिरते बाजार में भी उसमें कुछ खास गिरावट नहीं देखने को मिलेगा। इतना मजबूत उसका बिजनेस है कि सर स्टॉक मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए इसको कुछ खास फर्क पड़ता ही नहीं है। उस कंपनी का नाम है सर Choice International. ये इतनी दमदार, इतनी पावरफुल, इतनी खतरनाक कंपनी है, आप चाहो जितना भी बोल लो सर मार्केट कितना भी अगर कल के डेट में निफ्टी अगर धड़ाक से गिर भी गया ना सर, तो भी सर ये अगर ये गिरा तो नीचे से दबा कर माल उठाना है। कैसे उठाना है सर? दबा कर माल उठाना है। आप लोग बोलेंगे यार उसका मतलब क्या होता है, समझिए। अगर स्टॉक गिर गया तो बोलेंगे भाई एक क्वांटिटी खरीद लेता हूँ, दो तो सर कोई फ़ायदा नहीं होगा। फिर चीज़ें जब वापस बाउंस बैक चल जाएगा तो फिर लोग बोलेंगे यार और ख़रीदा होता तो अच्छा रहता। तो दबा के माल उठाना है, जितनी ताकत है ऊपर नीचे तो ज़्यादा आपको फ़ायदा अब अपने हिसाब से देखने को मिलेगा। जब आपको बिजनेस समझ में आएगा तो आपको कॉन्फिडेंस समझ में आएगा सर, ठीक है। तो अभी देखेंगे तो पिछले छः महीने से 59 परसेंट, पिछले एक सालों से सर लगभग 139 परसेंट और लंबे समय तो सर इतने काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दे चुका है। गिरावट नाम की जो चीज़ है सर आज तक इसमें आपको देखने को मिला ही नहीं है। क्यों, मैं मैं आपको बता देता हूँ, समझाता हूँ सर। बिजनेस ओवरव्यू यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं सर। सबसे ज़्यादा तो सर ये कंपनी पैसा कहाँ से कमाती है? बोला जा रहा है कि ये कंपनी जो है wide range of financial services provide करती है sir, wide range of financial services provide करती है। जैसे यहाँ पे देख सकते हो सर ब्रोकिंग, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन, इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आपको बताया जा रहा है, बैंकिंग, बैंकिंग, फाइनेंशियल सर्विसेज है सर, बिजनेस एडवाइजरी वगैरह होता है, और भी बहुत सारी चीज़ें म्यूचुअल फंड से रिलेटेड आपको देखने को मिल जाएगा, रिटेल लोन आपको देखने को मिल जाएगा सर यहाँ पर, ठीक है, टेक्निकल सर्विस आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ बहुत सारे सर ये कंपनी काम करती है सर। अब ये बता रही है कि इस कंपनी के पास डीमेट अकाउंट कितने हैं, तो eight lakh forty eight thousand है सर। एक्टिव अकाउंट कितने हैं, तो 194, मतलब 2 लाख सर यहाँ पर एक्टिव आपको देखने को मिल रहा है सर, ठीक है। स्टॉक ब्रोकर से ए, ए जो आपको देखने को मिल रहा है, असेट अंडर मैनेजमेंट जो लगभग देखने को मिल रहा है सर यहाँ पर, जो लगभग जो 353 बिलियन है सर। इंश्योरेंस वगैरह वो सारा काम करती है सर कंपनी। एनबीएफसी की तरह भी सर ये कंपनी बिहेव करती है, एनबीएफसी, ठीक है, जहाँ पर आपको बताया जा रहा है टोटल लोन बुक 4.82 बिलियन आपको बताया जा रहा है सर, ठीक है। रिटेल लोन बुक आपको बताया जा रहा है 3.07 बिलियन बताया जा रहा है, ठीक है। एनपीए है, ये ग्रॉस एनपीए आपको नीचे देखने को मिला। अब देखिए यहाँ पर आपको जो बताया जा रहा है यहाँ पर देख सकते हो इनका रेवेन्यू देखिए, ब्रोकिंग सर्विसेज सर ये 60% आता है। मतलब कहने का मतलब कि आपको प्रॉफिट और लॉस या किसी भी तरीके से इनको तो सर पैसा आ जाएगा ना, इनको तो आ जाएगा ना सर ब्रोकिंग से। तो ये चीज़ें होती है सर यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा एडवाइजरी, तो एडवाइजरी में सर इनको कुछ जाता है क्या? नहीं जाता, तो वहाँ का भी पैसा इनके पास बच गया ना सर पूरा पूरा का मतलब सर टोटल पैसा इनको बच गया, क्योंकि सर ये फीस के तौर पे लेते हैं तो इनको कोई टेंशन है ही नहीं, चाहे बाजार आगे गिरे दोनों तरफ से पैसा कमा लेते हैं सर। एनबीएफसी की तरफ इस तरह ये बिहेव करते हैं, वहाँ से भी लगभग कंपनी 11% रेवेन्यू जनरेट कर लेती है सर, ठीक है। लोन वोन वगैरह तो उनसे कोई इनको दिक्कत नहीं होता, मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए करके। तो इस तरीके से लगभग जो है कंपनी यहाँ पर काम करती है सर। तो इनके बिजनेस मॉडल कहती है कि भाई मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए, लेकिन इनको लॉस होने वाला हम्म, काम नहीं हो सकता सर, लॉस इनको हो ही नहीं सकता सर।
साथ में सर ये एक्स्ट्रा बिजनेस करने की भी कोशिश कर रहे हैं। न्यू ऑर्डर बुक बताया जा रहा है, कंपनी रिसीव 500 करोड़, 520 करोड़ का सर इनको जो ऑर्डर मिला सोलर प्लांट के लिए सर। अब आप सोचो, इसके लिए भी सर इन्होंने जॉइंट वेंचर किया। कहने का मतलब इनका तीन चार बिजनेस तो अच्छा खासा चल ही रहा है, उसके साथ साथ एक और सोलर वाले बिजनेस में भी ये एंट्री लेने की कोशिश कर रहे हैं सर। कंपनी के पास सर टोटल टेन सब्सिडरीज है। क्यों? क्योंकि सर पान इंडिया प्रेजेंस बनाना है तो इंडिया के कोने कोने में, यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ यहाँ वहाँ, हर जगह सर इनको अपने ऑफिस खोलना होगा, ब्रांच खोलना होगा, इनको अपनी कंपनी के छोटे छोटे सब्सिडरी कंपनी बना के खोलने होंगे, तभी तो सर लोग आएंगे, क्लाइंट आएंगे। इंश्योरेंस, म्यूचुअल फंड या ब्रोकिंग, इनका सब वहाँ से ही तो चलेगा ना सर, ये लोन वोन वगैरह ऐसा है सर। तो ये लगभग डिजिटली भी चलते हैं और लगभग फिजिकली भी चलते हैं सर। तो ये पूरी तरीके से स्टॉक मार्केट से रिलेटेड वाली चीज़ों में काम करते हैं sir. Stock, mutual fund, insurance जो आजकल के डेट पे बहुत ज़्यादा पिक पे चलता हुआ नज़र आ रहा है सर। और भी यहाँ पर आप देखोगे तो लोन वगैरह हो जाता है, ठीक है, एनपीएस वगैरह आपको देखने को मिल रहा है, बॉन्ड्स वगैरह हो जाता है, पीपीएफ देखने को मिल जाएगा, मतलब चारों तरफ से लगभग जो भी होता है ये सारा काम करके कंपनी देती है सर। बताया जा रहा है एट फिफ्टीज इनके पास क्लाइंट है, थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड इनके पास एम्प्लॉय है, वन हंड्रेड फोर इनके पास ऑफिस है सर। और यहाँ पर देख सकते हैं थर्टी टू थाउजेंड इनके सर पार्टनर्स वगैरह आपको देखने को मिल जाएंगे सर। तो बड़े लेवल में कंपनी काम कर रही है सर। हर क्वार्टर में जो इनका प्रॉफिट है देखोगे तो लगभग बेटर तरीके से आता हुआ नजर आता है सर। पहले देखोगे तो 60 करोड़ से स्टार्ट हुआ, आज ये 200 करोड़ के बाजू में बैठे हुए हैं सर। इनका प्रॉफिट भी अगर उसी तरीके से देखोगे तो 12 करोड़ से स्टार्ट हुआ, बीच बीच में इनका प्रॉफिट कम आता है, लेकिन फिर जंप होकर सर देखिए 30 में चला जाता। फिर देखिए लगभग यहाँ पर 30 से आ गया सर ट्वेंटी वन, फिर 21 से फिर देखिए तो जंप होकर यहाँ, यहाँ पर आ गया सर 30। तो कहने का मतलब एक दो क्वार्टर का रिजल्ट खराब होता है, लेकिन सर उसके अगले क्वार्टर ये कंपनी 40, 39, 32 अच्छे लेवल पे जो है कंपनी फिर प्रॉफिट ला देती है सर, ऐसा रहता है। तो टेम्पररी प्रॉब्लम देखने को मिलता है ऐसी चीज़ों में। ये एक ऐसा बिजनेस मॉडल है सर जिनमें लॉस नाम की जो चीज़ है ना सर वो बहुत कम है सर, बहुत कम मतलब बहुत कम है सर। फिर भी ये कोई रिकमेंडेशन, एडवाइस या टिप्स वगैरह नहीं है, अपने हिसाब से देखिए। इसके ऊपर लगभग और भी वीडियो बनाकर मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ, लेकिन अच्छी कंपनी है और डिटेल में मैं आपको जानकारी देता हुआ नजर आऊँगा सर।